करनाटक विदंसवा चुनावों की परिणाव सभी के सामने आ चुके हैं। कॉंग्रेश ने प्रचन जीत के साथ वाँ सरकार बना ली है और भाश्वा अपने तमाम पैत्रे अपनाने के बाद भी हार गई है। हार का मूँ देखने के बाद भाश्वा के नेता अपनी पौकलाहाट अलगलग बयान देकर निकाल रहे हैं। अलवल दौरे पर आए केंद्री मंत्री भुपेंदरी आदम ने कहा कि हम चुना परिणाम देख रहे हैं और विच्छार कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि राजिस्थाने भाश्वा पूरी मैजोरिटी के साथ सरकार बनाएगी। इसके लिए पार्टे एक जुठ होकर काम कर रहे हैं। राजिस्थान में भश्चाचार भी तुम करो और आंदोलन भी तुम करो यह नीती पर काम कर रहे हैं। लेकिन जन्ता आने वाले सुनावों में कंबल का बटन दबाकर उन्हें हराएगी। उपिंद्र यादव ने का कि राजिस्थान में सबसे ज़्यादा चिंता की बात कानूर ववस्था है। अलवर्ण में सबसे ज़्यादा रंगदारी और फिरोती का नया कल्चर पनपरा है। इससे पुलिस का आरोपियों में डर खतम हो चुका है लेकिन सरकाच चुप बैठी है। इसके साथ एकेंद्रे मंतरी ने जैपुर बंबलास मामले को लेकर कहा कि घैलोद ने सही तरीके से लड़ाई नहीं लड़ी जिससे सभी आरोपी बरी हो गए। अब जैपुर बंबलास में कोई भी आरोपी नहीं है।